C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है। Kaksha-7 की Ganit की पाठ्यपुस्तक का ध्वनि पाठ। Adhyay-3, Aankadon ka Prabandhan, पृष्ठ छियासठ। तीन दशमलव पाँच दशमलव एक, Prasar या Parisar. सबसे बड़े और सबसे छोटे प्रेक्षणों के अंतर से हमें प्रेक्षणों के Prasar का एक अनुमान लग जाता है। इसे सबसे बड़े प्रेक्षण में से सबसे छोटे प्रेक्षण को घटाकर ज्ञात किया जा सकता है। हम इस परिणाम को आंकड़ों या प्रेक्षणों का Prasar या Parisar यानी रेंज कहते हैं। पृष्ठ सड़सठ। उदाहरण तीन। एक स्कूल के दस अध्यापकों की वर्षों में आयु इस प्रकार है: बत्तीस, इकतालीस, अट्ठाईस, चौवन, पैंतीस, छब्बीस, तेईस, तैंतीस, अड़तीस, चालीस। एक, सबसे बड़ी उम्र वाले अध्यापक की आयु क्या है तथा सबसे छोटी उम्र वाले अध्यापक की आयु क्या है? दो, अध्यापकों की आयु का Parisar क्या है? तीन, इन अध्यापकों की Maadhya आयु क्या है? हल। एक, आयु को आरोही क्रम में व्यवस्थित करने पर हमें प्राप्त होता है तेईस, छब्बीस, अट्ठाईस, बत्तीस, तैंतीस, पैंतीस, अड़तीस, चालीस, इकतालीस, चौवन। हमें ज्ञात होता है कि सबसे बड़ी उम्र वाले अध्यापक की आयु चौवन वर्ष है तथा सबसे छोटी उम्र वाले अध्यापक की आयु तेईस वर्ष है। दो, अध्यापकों की आयु का Parisar बराबर चौवन घटा तेईस वर्ष बराबर इकतीस वर्ष है। तीन, अध्यापकों की Maadhya आयु बराबर तेईस जमा छब्बीस जमा अट्ठाईस जमा बत्तीस जमा तैंतीस जमा पैंतीस जमा अड़तीस जमा चालीस जमा इकतालीस जमा चौवन भाग दस वर्ष बराबर तीन सौ पचास भाग दस वर्ष बराबर पैंतीस वर्ष। प्रश्नावली तीन दशमलव एक। एक, अपनी कक्षा के किन्हीं दस विद्यार्थियों की ऊंचाइयों का Parisar ज्ञात कीजिए। दो, कक्षा के एक मूल्यांकन में प्राप्त किए गए निम्नलिखित अंकों को एक सारणीबद्ध रूप में संगठित कीजिए। चार, छः, सात, पाँच, तीन, पाँच, चार, पाँच, दो, छः, दो, पाँच, एक, नौ, छः, पाँच, आठ, चार, छः, सात। एक, सबसे बड़ा अंक कौन सा है? दो, सबसे छोटा अंक कौन सा है? तीन, इन आंकड़ों का Parisar क्या है? चार, Aankganitiya Maadhya ज्ञात कीजिए। तीन, प्रथम पाँच पूर्ण संख्याओं का Maadhya ज्ञात कीजिए। चार, एक क्रिकेट खिलाड़ी ने आठ पारियों में निम्नलिखित रन बनाए। अट्ठावन, छिहत्तर, चालीस, पैंतीस, छियालीस, पचास, शून्य, सौ। उसका Maadhya स्कोर या रन ज्ञात कीजिए। पृष्ठ अड़सठ। पाँच, निम्नलिखित Sarani प्रत्येक खिलाड़ी द्वारा चार खेलों में अर्जित किए गए अंकों को दर्शाती है। खिलाड़ी खेल एक, खेल दो, खेल तीन, खेल चार। ए चौदह, सोलह, दस, दस। बी शून्य, आठ, छः, चार। सी आठ, ग्यारह, खेला नहीं, तेरह। अब निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। एक, प्रत्येक खेल में ए द्वारा अर्जित औसत अंक ज्ञात करने के लिए Maadhya ज्ञात कीजिए। दो, प्रत्येक खेल में सी द्वारा अर्जित Maadhya अंक ज्ञात करने के लिए आप कुल अंकों को तीन से भाग देंगे या चार से? क्यों?
तीन, बी ने सभी चार खेलों में भाग लिया है। आप उसके अंकों का Maadhya किस प्रकार ज्ञात करेंगे? चार, किसका प्रदर्शन सबसे अच्छा है? छह, विज्ञान की एक परीक्षा में विद्यार्थियों के एक समूह द्वारा सौ में से प्राप्त किए गए अंक पिचासी, छिहत्तर, नब्बे, पिचासी, उनतालीस, अड़तालीस, छप्पन, पिचानवे, इक्यासी और पिछहत्तर हैं। ज्ञात कीजिए। एक, विद्यार्थियों द्वारा प्राप्त सबसे अधिक अंक और सबसे कम अंक। दो, प्राप्त अंकों का Parisar. तीन, समूह द्वारा प्राप्त Maadhya अंक। सात, छह क्रमागत वर्षों में एक स्कूल में विद्यार्थियों की संख्या निम्नलिखित थी। एक हज़ार पाँच सौ पचपन, एक हज़ार छः सौ सत्तर, एक हज़ार सात सौ पचास, दो हज़ार तेरह, दो हज़ार पाँच सौ चालीस, दो हज़ार आठ सौ बीस। इस समय काल में स्कूल के विद्यार्थियों की Maadhya संख्या ज्ञात कीजिए। आठ, एक नगर में किसी विशेष सप्ताह के सात दिनों में हुई वर्षा मिलीमीटर में निम्नलिखित रूप से रिकॉर्ड की गई। दिन, वर्षा, मिलीमीटर। सोमवार शून्य दशमलव शून्य, मंगलवार बारह दशमलव दो, बुधवार दो दशमलव एक, बृहस्पतिवार शून्य दशमलव शून्य, शुक्रवार बीस दशमलव पाँच, शनिवार पाँच दशमलव पाँच, रविवार एक दशमलव शून्य। एक, उपरोक्त आंकड़ों से वर्षा का Parisar ज्ञात कीजिए। दो, इस सप्ताह की Maadhya वर्षा ज्ञात कीजिए। तीन, कितने दिन वर्षा Maadhya वर्षा से कम रही? नौ, दस लड़कियों की ऊंचाइयाँ सेंटीमीटर में मापी गईं और निम्नलिखित परिणाम प्राप्त हुए। एक सौ पैंतीस, एक सौ पचास, एक सौ उनतालीस, एक सौ अट्ठाईस, एक सौ इक्यावन, एक सौ बत्तीस, एक सौ छियालीस, एक सौ उनचास, एक सौ तैंतालीस, एक सौ इकतालीस।
एक, सबसे लंबी लड़की की लंबाई क्या है? पृष्ठ उनहत्तर। दो, सबसे छोटी लड़की की लंबाई क्या है? तीन, इन Aankadon ka Prasar क्या है? चार, लड़कियों की Maadhya ऊंचाई यानी लंबाई क्या है? पाँच, कितनी लड़कियों की लंबाई Maadhya लंबाई से अधिक है? तीन दशमलव छह। Bahulak. जैसा कि हम पहले बता चुके हैं, केवल Maadhya ही केंद्रीय प्रवृत्ति का माप या Pratinidhi Maan नहीं है। विभिन्न प्रकार की आवश्यकताओं के अनुसार अन्य प्रकार की केंद्रीय प्रवृत्ति के मापकों का प्रयोग किया जाता है। निम्नलिखित उदाहरण को देखिए। कमीजों के विभिन्न मापों यानी साइजों की साप्ताहिक मांग को ज्ञात करने के लिए एक दुकानदार 90 सेंटीमीटर, पिचानवे सेंटीमीटर, 100 सेंटीमीटर, 105 सेंटीमीटर और 110 सेंटीमीटर मापों की कमीजों की बिक्री का रिकॉर्ड रखता है। एक सप्ताह का रिकॉर्ड इस प्रकार है। माप सेंटीमीटर में, बेची गई कमीजों की संख्या नब्बे, आठ, पिचानवे, बाईस, सौ, बत्तीस, एक सौ पाँच, सैंतीस, एक सौ दस, छः, योग एक सौ पाँच। यदि वह बेची गई कमीजों की संख्या का Maadhya ज्ञात करे तो क्या आप सोचते हैं कि वह यह निर्णय ले पाएगा कि किस माप की कमीजें स्टॉक में रखी जाएं? बेची गई कमीजों का Maadhya बराबर बेची गई कमीजों की कुल संख्या भाग कमीजों के विभिन्न मापों के प्रकार बराबर एक सौ पाँच भाग पाँच बराबर इक्कीस। क्या वह प्रत्येक माप की इक्कीस कमीजें स्टॉक में रखे? यदि वह ऐसा करता है तो क्या वह अपने ग्राहकों की आवश्यकताओं को पूरा कर पाएगा?
उपरोक्त रिकॉर्ड को देखकर दुकानदार पिचानवे सेंटीमीटर, 100 सेंटीमीटर और 105 सेंटीमीटर मापों की कमीजों को मंगवाने का निर्णय लेता है। वह अन्य मापों की कमीजों को मंगवाने का निर्णय उनके कम खरीदारों को देखते हुए आगे के लिए टाल देता है। एक अन्य उदाहरण देखिए। रेडीमेड कपड़ों का एक दुकानदार कहता है, मेरे द्वारा सबसे अधिक माप की बेची गई कमीज का माप 90 सेंटीमीटर है। ध्यान दीजिए कि यहाँ भी दुकानदार की रुचि विभिन्न मापों की बेची गई कमीजों की संख्याओं में ही है। वह कमीज के उस माप को देख रहा है जो सबसे अधिक बिकती है। यह आंकड़ों का एक अन्य Pratinidhi Maan है। सबसे अधिक बिक्री 105 सेंटीमीटर माप की कमीजों की बिक्री है। यह Pratinidhi Maan यानी 105 आंकड़ों का Bahulak यानी मोड कहलाता है। पृष्ठ 70। दिए हुए प्रेक्षणों के एक समूह में सबसे अधिक बार आने वाला प्रेक्षण इस समूह का Bahulak कहलाता है। उदाहरण चार। निम्नलिखित संख्याओं का Bahulak ज्ञात कीजिए। एक, एक, दो, चार, तीन, दो, एक, दो, दो, चार। हल। समान मान वाली संख्याओं को एक साथ व्यवस्थित करने पर हमें प्राप्त होता है एक, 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 दो, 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 तीन, चार, चार। इन आंकड़ों का Bahulak दो है क्योंकि यह अन्य प्रेक्षणों की तुलना में अधिक बार आता है। प्रयास कीजिए। निम्नलिखित के Bahulak ज्ञात कीजिए। एक, दो, छः, पाँच, तीन, शून्य, तीन, चार, तीन, दो, चार, पाँच, दो, चार। दो, दो, चौदह, सोलह, बारह, चौदह, चौदह, सोलह, चौदह, दस, चौदह, अठारह, चौदह।
तीन दशमलव छह दशमलव एक। बड़े आंकड़ों का Bahulak. यदि प्रेक्षणों की संख्या बड़ी हो तो उनको समान मान वाले प्रेक्षणों के रूप में व्यवस्थित करना और फिर उनको गिनना इतना सरल नहीं होता है। ऐसी स्थितियों में हम आंकड़ों को सारणीबद्ध करते हैं, जैसा कि आप पिछली कक्षा में कर चुके हैं। आंकड़ों की Sarani बनाने का कार्य मिलान चिन्हों यानी टैली मार्क्स से प्रारंभ करते हुए प्रेक्षणों की बारंबारताएं यानी फ्रीक्वेंसीज बनाकर पूरा किया जा सकता है। निम्न उदाहरणों को देखिए। उदाहरण पाँच। टीमों के एक समूह में खेले गए फुटबॉल के मैचों में जीतने के अंतर गोलों में यानी इन गोल्स निम्नलिखित हैं। एक, तीन, दो, पाँच, एक, चार, छः, दो, पाँच, दो, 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 चार, एक, दो, तीन, एक, एक, दो, तीन, दो, छः, चार, तीन, दो, एक, एक, चार, दो, एक, पाँच, तीन, तीन, दो, तीन, दो, चार, दो, एक, दो। इन आंकड़ों का Bahulak ज्ञात कीजिए। हल। आइए इन आंकड़ों को एक Sarani के रूप में रखें। जीतने का अंतर, मिलान चिन्ह, मैचों की संख्या। एक, नौ, नौ, दो, चौदह, चौदह, तीन, सात, सात, चार, पाँच, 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 तीन, तीन, छः, दो, दो, योग चालीस। इस Sarani को देखकर हम तुरंत यह कह सकते हैं कि दो Bahulak है, क्योंकि दो सबसे अधिक बार आया है। इस प्रकार अधिकांश मैच दो गोलों के अंतर से जीते गए हैं।
पृष्ठ इकहत्तर। सोचिए, चर्चा कीजिए और लिखिए। क्या संख्याओं के एक समूह में दो Bahulak हो सकते हैं? उदाहरण छह। निम्नलिखित संख्याओं का Bahulak ज्ञात कीजिए। दो दो दो, तीन तीन, चार, पाँच पाँच पाँच, छः छः, आठ। हल। यहाँ दो और पाँच दोनों ही तीन बार आए हैं, अतः ये दोनों ही आंकड़ों के Bahulak हैं। इन्हें कीजिए। एक, अपनी कक्षा के साथियों की वर्षों में आयु रिकॉर्ड कीजिए और फिर उनका Bahulak ज्ञात कीजिए। दो, अपनी कक्षा के साथियों की सेंटीमीटर में लंबाइयां रिकॉर्ड कीजिए और उनका Bahulak ज्ञात कीजिए। प्रयास कीजिए। एक, निम्नलिखित आंकड़ों का Bahulak ज्ञात कीजिए। बारह, चौदह, बारह, सोलह, पंद्रह, तेरह, चौदह, अठारह, उन्नीस, बारह, चौदह, पंद्रह, सोलह, पंद्रह, सोलह, सोलह, पंद्रह, सत्रह, तेरह, सोलह, सोलह, पंद्रह, पंद्रह, तेरह, पंद्रह, सत्रह, पंद्रह, चौदह, पंद्रह, तेरह, पंद्रह, चौदह। दो, पच्चीस बच्चों की ऊंचाइयां सेंटीमीटर में नीचे दी गई हैं। एक सौ अड़सठ, एक सौ पैंसठ, एक सौ तिरसठ, एक सौ साठ, एक सौ तिरसठ, एक सौ इकसठ, एक सौ बासठ, एक सौ चौंसठ, एक सौ तिरसठ, एक सौ बासठ, एक सौ चौंसठ, एक सौ तिरसठ, एक सौ साठ, एक सौ तिरसठ, एक सौ साठ, एक सौ पैंसठ, एक सौ तिरसठ, एक सौ बासठ, एक सौ तिरसठ, एक सौ चौंसठ, एक सौ तिरसठ, एक सौ साठ, एक सौ पैंसठ, एक सौ तिरसठ, एक सौ बासठ। उनकी लंबाइयों का Bahulak क्या है? यहाँ Bahulak से हम क्या समझते हैं?
जहां Maadhya हमें आंकड़ों के सभी प्रेक्षणों का औसत प्रदान करता है, वहीं Bahulak आंकड़ों में सबसे अधिक बार आने वाले प्रेक्षण को दर्शाता है। आइए निम्नलिखित उदाहरणों पर विचार करें। ए, आपको एक दावत में बुलाए गए 25 व्यक्तियों के लिए आवश्यक चपातियों की संख्या के बारे में निर्णय लेना है। बी, कमीजें बेचने वाले एक दुकानदार को अपने स्टॉक की आपूर्ति करनी है। सी, हमें अपने घर के लिए आवश्यक दरवाजे की ऊंचाई ज्ञात करनी है। डी, एक पिकनिक पर जाते समय अगर प्रत्येक व्यक्ति के लिए केवल एक ही फल खरीदा जाना है, तब हमें कौन सा फल मिलेगा? इन स्थितियों में हम किसमें Bahulak का एक अच्छे आकलन के रूप में प्रयोग कर सकते हैं? पहले कथन पर विचार कीजिए। मान लीजिए प्रत्येक व्यक्ति के लिए आवश्यक चपातियों की संख्या इस प्रकार है। दो, तीन, दो, तीन, दो, एक, दो, तीन, दो, दो, चार, दो, दो, तीन, दो, चार, चार, दो, तीन, दो, चार, दो, चार, तीन, पाँच। इन आंकड़ों का Bahulak दो चपाती है। यदि हम Bahulak को आंकड़ों के Pratinidhi Maan के रूप में प्रयोग करें तो हमें प्रति व्यक्ति दो चपातियों की दर से 25 व्यक्तियों के लिए केवल 50 चपातियों की आवश्यकता होगी। पृष्ठ बहत्तर। परंतु निश्चय ही यह चपातियां सभी व्यक्तियों को अपर्याप्त होंगी। इस स्थिति में क्या Maadhya एक उपयुक्त Pratinidhi Maan होगा? तीसरे कथन के लिए दरवाजे की ऊंचाई उन व्यक्तियों की ऊंचाई से संबंधित है जो उस दरवाजे का प्रयोग करेंगे। मान लीजिए कि घर में पांच बच्चे और चार वयस्क हैं जो उस दरवाजे का प्रयोग करते हैं तथा पांच बच्चों में से प्रत्येक की ऊंचाई 135 सेंटीमीटर के आसपास है।
ऊंचाइयों का Bahulak 135 सेंटीमीटर है। क्या हमें एक ऐसा दरवाज़ा लेना चाहिए जिसकी ऊंचाई 144 सेंटीमीटर है? क्या सभी वयस्क इस दरवाजे में से निकल पाएंगे? यह स्पष्ट है कि इन आंकड़ों के लिए भी Bahulak एक उपयुक्त Pratinidhi Maan नहीं है। क्या यहाँ Maadhya एक उपयुक्त Pratinidhi Maan होगा? क्यों नहीं? दरवाजे की ऊंचाई के बारे में निर्णय लेने के लिए ऊंचाई के किस Pratinidhi Maan का प्रयोग किया जाए? इसी प्रकार शेष कथनों का विश्लेषण कीजिए तथा इन स्थितियों के लिए उपयुक्त Pratinidhi Maan ज्ञात कीजिए। प्रयास कीजिए। अपने मित्रों से चर्चा कीजिए और ए दो स्थितियां दीजिए जहां Pratinidhi Maan के रूप में Maadhya का प्रयोग उपयुक्त होगा। बी दो स्थितियां दीजिए जहां Pratinidhi Maan के रूप में Bahulak का प्रयोग उपयुक्त होगा। अभी आप सुन रहे थे Kaksha-7 की Ganit की ध्वनि पाठ्य पुस्तक। कार्यक्रम समन्वयक डॉक्टर राजेश कुमार निमेश। वाचन स्वर गौरव मारवा। तकनीकी समन्वयक बटिलैंग लिंगडो। तकनीकी सहायक मयंक कुमार। निर्माण सहयोग सौम्या मलिक। निर्देशन व निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.